दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुखी होंगे और अपनी प्रेग्नेंसी का पूरा पूरा ध्यान रख रहे होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा खास होने वाली है क्योंकि आज हम बात करेंगे पूरे तीन लक्षणों के बारे में जो बिल्कुल ठोस बताते हैं कि आपने बेबी बॉय कंसीव किया है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को भी सब्सक्राइब करिएगा, जिससे भोलेनाथ आपकी मनोकामना पूरी करें। इसलिए जय भोलेनाथ कमेंट में ज़रूर लिखिएगा। आज हम जिन लक्षणों के बारे में बात करेंगे वो आपके प्रेग्नेंसी के तीन मंथ में दिखाई देते हैं या उसके बाद दिखाई देते हैं। कुछ लोग इस लक्षण से बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल रहते हैं, आप अपनी प्रेग्नेंसी में कंफर्टेबल के अनुसार वो काम करते हैं, लेकिन उन लक्षणों को बेबी बॉय से ही जोड़ा जाता है। ये ओल्ड वाइफ्स के द्वारा बताए गए लक्षणों के बारे में हम बात करेंगे। गाइस, इनमें से कुछ ऐसे भी लक्षण हैं जो बेबी बॉय के टाइम पर मेरे में भी दिखाई दिए थे और उन लक्षणों को ओल्ड वाइफ्स के द्वारा बहुत क्लियरली माना जाता है। तो आज अगर आप भी एक्साइटेड हैं अपने बेबी बॉय के बारे में जानने के लिए तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक भी करिएगा। अब आइएगा इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे आपके सोने के तरीके को लेकर। प्रेग्नेंसी में आप जिस तरह भी सोती हैं, आप अपने कंफर्टेबल के अनुसार सोती हैं। आपका बेबी जिस साइड पे रहता है आप उस साइड सोना ज़्यादा पसंद करती है। उसके दूसरे साइड पर अगर आप सोती हैं तो आपको बहुत भारीपन सा लगता है, आपको अनकंफर्टेबल सा लगता है, इसलिए आप अपने कंफर्टेबल के अनुसार सोती हैं। लेकिन ओल्ड वाइफ्स के द्वारा कहा यह जाता है कि अगर आप अपनी पूरी प्रेगनेंसी में बाएं करवट पर सोना ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस करती हैं तब आपने बेबी बॉय कंसीव किया है। वहीं पर अगर आप दाईं करवट पर सोना ज़्यादा पसंद करती हैं, आपको दाईं करवट पर ज़्यादा कंफर्टेबल महसूस होता है, तब आपने एक लड़की कंसीव करी है। ये लक्षण मेरे साथ भी हुआ था। दोस्तों, ये लक्षण मेरे साथ बिल्कुल सही हुआ था। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि ये लक्षण सबके साथ सही होगा, लेकिन मेरे साथ सही हुआ था। कुछ लोगों के साथ सही भी हो सकता है, कुछ लोगों के साथ गलत भी हो सकता है। इसके अलावा बात करेंगे दोस्तों आपके लेबर पेन के बारे में। अगर आपको लेबर पेन पीठ की तरफ से आता है, आपके कमर साइड से अगर आपको लेबर पेन आता है, तब आपने बेबी बॉय कंसीव किया है, ऐसा ओल्ड वाइफ्स के द्वारा कहा जाता है। इसके अलावा यदि आपके पेट के साइड से अगर आपको लेबर पेन आता है तब आपने एक बेबी गर्ल कंसीव करी है। तो ये चीज़ें तो आप अपने लेबर पेन के टाइम पर ही समझ पाएंगे। ये बातें भी किसी के साथ सही हो जाती हैं और किसी के साथ गलत भी हो जाया करती हैं। मेरे साथ ये बात बिल्कुल गलत हुई थी। इसके अलावा दोस्तों एक और लक्षण है जो काफ़ी प्रचलित है आपके पेट के आकार को देखकर। आपके पेट के आकार को देखकर भी अंदाज़ा लगाया जाता है कि आपने बेबी बॉय कंसीव किया है या बेबी गर्ल कंसीव करी है। जैसे ही आपके चौथा या पांचवा महीना स्टार्ट होता है, आप वेट पुट ऑन करने लगती हैं। इसके बाद आपके छठवें महीने से आठवें महीने तक में आपके पेट के आकार में बहुत ज़्यादा बदलाव नहीं आता है, लेकिन सातवें, आठवें और नौवें महीने में आपके पेट के आकार में बदलाव आता है।
पेट के आकार को लेकर कहा यह जाता है कि अगर आपकी प्रेग्नेंसी में पेट का आकार बिल्कुल गोल है, राउंड एक फुटबॉल की तरह है, तब आपने एक बेबी गर्ल कंसीव करी है। वहीं पर अगर आपके पेट का आकार लंबा है, यानी कि आपके पेट का आकार अंडाकार में है, तब आपने एक बेबी बॉय कंसीव किया है। गाइस, ये बात मेरे साथ बिल्कुल गलत साबित हुई। मेरे पेट का आकार शुरुआती समय में गोल था, लेकिन लास्ट में जाके अंडाकार हो गया था, फिर भी मुझे बेबी गर्ल कंसीव हुई थी। मुझे एक बेटा और बेटी दोनों हैं। ओल्ड वाइफ्स के द्वारा कही गई बातें अनुमानित होती हैं, इनका साइंटिफिकली कोई भी प्रूव्ड नहीं होता है, इसलिए इन पर आंख बंद करके विश्वास नहीं किया जा सकता है। दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें।